दोस्तों, दो बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन आ रही है जिसके बेसिस पे अगले हफ्ते मार्केट रिएक्शन देगा। एक एक चीज़ करके आपको पता होना चाहिए। जितने भी स्टॉक्स के नाम आपको देखने को मिल रहे हैं ये अगले हफ्ते गिरेंगे बहुत तेज़ी से और आपको वजह पता होनी चाहिए। लेकिन उससे पहले आपको ये प्रॉफिट अगर करना है और अपने लॉस रिकवरी करने हैं इस तरीके से, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे TELEGRAM CHANNEL को, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, जितने स्टॉक्स का नाम मैं बताने जा रहा हूँ, पूरी लिस्ट मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, इन स्टॉक से दूरी बना के रखिएगा क्योंकि इनमें जोरदार गिरावट आएगी। और मैं आपको डेट भी बता दूंगा, कल से ही शुरू होगा ये सिलसिला, और मैं आपको सेक्टर भी बता दूंगा इन स्टॉक्स के गिरने के बाद कौन-कौन से सेक्टर में गिरावट आएगी, जिसका इंपैक्ट पड़ेगा किस पे, निफ्टी पे। क्योंकि निफ्टी सेक्टर से चलता है, चाहे वो Nifty Bank हो, चाहे निफ्टी IT हो, चाहे निफ्टी मेटल हो, ऑयल एंड गैस हो, एनर्जी हो, पावर हो, कहीं पे भी। तो बड़ा कॉर्पोरेट एक्शन यहाँ पे होने वाला है। कॉर्पोरेट एक्शन में अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले एफएमसीजी सेक्टर, जो कि काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करता है, एफएमसीजी सेक्टर का सबसे दिग्गज, निफ्टी का दिग्गज आपको पता है आईटीसी है और हिंदुस्तान यूनिलीवर है। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर में आपको गिरावट देखने को मिलेगी, ये भी स्टॉक बहुत ज़्यादा नीचे जाएगा according to the update. Update क्या है, क्योंकि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सबसे इंपॉर्टेंट कि ये स्टॉक एक्स डिविडेंड हो जाएगा, यानी कि जो डिविडेंड अनाउंस किया था उसकी एक्स डेट आपको देखने को मिलेगी। अभी मैं डेट भी दिखा देता हूं, तो आपको ये स्टॉक में गिरावट देखने को मिलेगी, जिससे के कारण एफएमसीजी सेक्टर नीचे जाएगा। आप वर्क कर सकते हो on the basis of this particular update. फिर आपको पता है निफ्टी मेटल जो काफी एक मेजर सपोर्टर है, 6% के आसपास निफ्टी को क्या करता है, सपोर्ट करता है। इसमें भी देखिएगा गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि टाटा स्टील यहाँ पे एक्स डिविडेंड हो जाएगा, इसमें भी ज्यादा तेजी से गिरावट आपको देखने को मिलेगी। फिर आपको पता है आईटी सेक्टर, आईटी सेक्टर में देखिएगा यहाँ पे आईटी के कई सारे स्टॉक्स भी आपको गिरते हुए देखने को मिलेंगे। इसके बाद रियलिटी स्पेस में ओबरॉय रियल्टी जो कि एक बड़ा स्टॉक है, वेटेज ज़्यादा है इनका, तो रियलिटी स्पेस में भी आपको गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे भी आपको, अ, एक्स डिविडेंड होता हुआ देखने को मिलेगा। बैंक ऑफ इंडिया में भी एक्स डिविडेंड होता हुआ देखने को मिलेगा, इस स्टॉक में भी गिरावट आएगी। अब मैं डेट के साथ आ जाता हूँ सामने, तो आपके सामने देखिएगा सबसे पहले हिंदुस्तान यूनिलीवर, हिंदुस्तान यूनिलीवर देखिएगा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा बाईस रुपए की गिरावट आते हुए देखने को मिलेगी। कितनी? बाईस रुपए की गिरावट आते हुए देखने को मिलेगी, क्योंकि इन्होंने बाईस रुपए का डिविडेंड दिया था। इसके अलावा देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे टाटा स्टील, टाटा स्टील में जो गिरावट आएगी वो आपको देखने को मिलेगी तीन रुपये साठ पैसे की। स्टॉक छोटा है तो आपको पता है कम से कम दो परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिलेगी, जो आपको फोकस करनी है। बैंक ऑफ इंडिया में भी गिरावट देखने को मिलेगी, टायर सेक्टर में भी गिरावट देखने को मिलेगी बारह रुपए का डिविडेंड दिया था। एक्स डेट देखने को मिलेगी यहाँ पे, आप जैसा कि देख सकते हो। इसके अलावा कई सारे स्टॉक ऐसे हैं, चाहे सीमेंट के हों, चाहे वो देखिएगा आपके एफएमसीजी के हों, मेटल के हों, इनमें आपको गिरावट देखने को मिलेगी। लिस्ट दी है और लिस्ट के साथ मैंने आपको ये भी बता दिया है कि यहाँ पे डेट क्या होगी जब ये गिरेंगे। तो जब ये गिरेंगे तो इनके सेक्टर भी गिरेंगे, क्योंकि इनका जो भी स्टॉक है इनका सेक्टर में वेटेज ज़्यादा है। जैसे कि निफ्टी मेटल का मेटल, निफ्टी मेटल में सबसे ज़्यादा वेटेज टाटा स्टील का है, तो वो गिरेगा तो निफ्टी मेटल गिरेगा। इसके बाद ओबराय रियल्टी का भी रियल्टी स्पेस में काफ़ी ज़्यादा है। हिंदुस्तान लीवर अपने आप ही आपको पता है कि एकदम दिग्गज स्टॉक है। तो इन सब में जब गिरावट आएगी तो इनके सेक्टर भी गिरेंगे, जिसका प्रभाव आपको देखने को मिलेगा निफ्टी में। तो इसको बिल्कुल भी भूलिएगा मत। अब मैं आगे बात करता हूं, दूसरी एक बड़ी अपडेट आ रही है। मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे RUSSIA ने डिप्लॉय कर दिए हैं nuclear weapon first time since 1991, यानी कि जब सोवियत रूस भंग हुआ था उसके बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो न्यूक्लियर वेपन किसी कंट्री ने डिप्लॉय किए हों। और उन्होंने कहा है कि हम फर्स्ट यूज तभी करेंगे जब हमें लगेगा कि हमारे देश पे आंच आने वाली है। धमकी उन्होंने दी थी वेस्टर्न कंट्रीज को, धमकी उन्होंने दी थी यूनाइटेड स्टेट्स को। तो अगर आप देखेंगे तो अफ्रीकन लीडर्स पहुंच चुके हैं कहां पे, RUSSIA, और वो पीस टॉक करने पहुंचे हैं। लेकिन इसमें बड़ा ट्विस्ट आ चुका है, यानी कि जब बात करने आते हैं ना तो एक्चुअल में बात कहां से रुक जाती है। कभी देखिएगा आसपास के देश आते हैं, कभी आ, खुद भी बाइडन साहब पहुंचे हैं, कई तरीके की बातें हुई। बट देखिएगा सीरियसनेस तब आएगी जब अमेरिका चाहेगा युद्ध को रोकना, जब वेस्टर्न कंट्री चाहेंगी युद्ध को रोकना। क्यों? क्योंकि जब वो यूक्रेन को सपोर्ट करना बंद करेंगे तब यूक्रेन अपने आप देखिएगा हथियार डाल देगा। तो उसमें बड़ा ट्विस्ट आ चुका है कि जब देखिएगा साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट पहुंचे हैं RUSSIA, तो वहां एक्चुअल में क्या हुआ, क्योंकि वो दोनों जगह गए, यूक्रेन भी गए थे और वो देखिएगा RUSSIA भी गए। तो RUSSIA तो पहले से कह रहा है कि हमें पीस टॉक करनी है निगोशिएशन के साथ, हम एंड कर सकते हैं वॉर, हम करना भी चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात आई है कि निगोशिएशन के बेसिस पे देखिएगा यहाँ पे बात करनी है, और निगोशिएशन में देखिएगा यूक्रेन क्या कह रहा है, ये बहुत बड़ी बात है। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो इन्होंने क्या बोला है ये आपको समझना चाहिए। तो आप देख सकते हैं, the delegation voiced concern that the continent of Africa was suffering under a prolonged conflict, यानी कि पूरा जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है इससे प्रभावित हो रहा है ये जो इतना लंबा युद्ध चल रहा है। जेलेंस्की ने देखिएगा that there should be a peace through the negotiation, लेकिन जेलेंस्की ने क्या कहा है, रीबफर्ड करा effort to bring Kyiv to the negotiation table imminently and the ruled out any peace negotiation with Russia. तो अगर आप देखेंगे तो जेलेंस्की ने साफ साफ कहा है कि हम तब बात करेंगे जब पहले पूरी तरीके से RUSSIA की जो सेना है वो हमारी कंट्री, हमारी टेरिटरी से बाहर जाए। तो ऐसा पॉसिबल हो सकता है? नहीं हो सकता। और सारी टेरिटरी हमारी रहेगी, यूक्रेन, पूरा यूक्रेन हमको वापस चाहिए, पूरा का पूरा यूक्रेन हमारा ही रहे, तब आप हमसे बात करिए। तो आप एक दो लूजिंग स्ट्रीक हो और उसके बाद आप इस तरीके की डिमांड रख रहे हो, तो ये कहीं से भी जस्टिफिएबल नहीं है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे यूक्रेन चाहता ही नहीं है कि यहाँ पे पीस टॉक या फिर वॉर का एंड हो, क्योंकि यूक्रेन को बैकअप है किसका, यूनाइटेड स्टेट्स का, और आपको पता है पूरे यूके का और वेस्टर्न कंट्रीज का। तो यहाँ पे बात कौन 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 कर सकता है, युद्ध कौन रुकवा सकता है? एक्चुअल में युद्ध रुकवा सकता है केवल वेस्टर्न कंट्री और अमेरिका, लेकिन वो सामने आएंगे नहीं। तो इस तरीके की जो वार्तालाप चलती है, इससे मार्केट में तो ठीक ठाक माहौल देखने को मिलता है, ये लगता है कि सब कुछ ठीक होने वाला है, बट एक्चुअल में कुछ भी ठीक होने वाला नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे क्लियरिटी के साथ यूक्रेन तैयार नहीं है और RUSSIA ने डिप्लॉय कर लिए हैं न्यूक्लियर वेपन, और RUSSIA ज़्यादा समय तक लड़ना नहीं चाहेगा। तो RUSSIA हो सकता है आगे चल के ये धमकी भी देने वाला है, ये वार्निंग के साथ कुछ यूटिलाइजेशन भी कर सकता है ये जो टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन है। तो बहुत ही कॉशियस रहिए, कल बहुत ही ज़्यादा सेंटीमेंट इसके बेसिस पे देखिएगा इंपैक्ट होते हुए देखने को मिलेंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.